नमस्कार, मैं हूँ राम किंकर, हाजिर हूँ एमसीडी की राम कहानी को लेकर अपने सहयोगी सत्या के साथ। कई बार ये देखा जाता है कि राजनीति एक अजीब सा खेल है, संभावनाओं का खेल है, शतरंज का खेल है और उसमें सिर्फ एक चीज ही मेन होती है और वो ये होता है किसी भी तरह से जीत। और जीत दो तरह की होती है, या तो तात्कालिक तौर पर किसी तरह की जीत हो या फिर कुछ ऐसी केमिस्ट्री या ऐसा गठबंधन बने जिसके जरिए आने वाले वक्त में वो जीत सुनिश्चित हो। कुछ ऐसा ही आज अगर आप राष्ट्रीय राजनीति में देखेंगे तो Congress और aam aadmiparty के बीच आपको दिखाई देगा। अमूमन इंडिया ब्लॉक में जिस तरह से अलग-अलग लोग एक-एक धड़े से अलग हो रहे हैं, यानी नीतीश कुमार से शुरुआत हुई, जयंत चौधरी, और उसके बाद से बहुत सारे लोगों का आना जाना लगा हुआ है और बहुत सारे चुनाव के वक्त आ भी सकते हैं। और देखा जाए तो एनडीए के बरक्स जो कह सकते हैं कि इंडिया ब्लॉक का धड़ा था वह धीरे-धीरे क्षीण होता जा रहा है। लेकिन आज मैं राम कहानी में यह बात नहीं कर रहा हूं, बल्कि मैं बात यह कर रहा हूं कि aam aadmiparty और Congress के बीच जो गठबंधन लोकसभा चुनाव के बरक्स चल रहा था, अभी धीरे-धीरे ही सही वह एक ऐसे मोमेंट पर नहीं पहुंच पा रहा है जहां से कोई निर्णय लिया जा सके, या फिर कहें कि दोनों पार्टियों के जो सर्वे सर्वा हैं वो अपने तौर पर कोई निर्णय ले सके। अब पंजाब में देखिए तो aam aadmiparty ने साफ तौर पर कहा है कि वह अलग से 13 सीटों पर लड़ेगी और दूसरी तरफ आपने देखा कि दिल्ली में जो 7 लोकसभा सीटों पर आपसी बातचीत की मंत्रणा है वो लगातार चल रही है। बहरहाल Congress और aam aadmiparty के बीच राष्ट्रीय स्तर पर क्या स्थिति है, ये तो जैसे जैसे चुनाव करीब आएगा वैसे वैसे कितनी संभावना बची है सीटों के तालमेल की राजधानी दिल्ली की 7 लोकसभा सीटों पर, ये पता चल जाएगा। लेकिन उससे ठीक पहले कम से कम दिल्ली नगर निगम की अगर मैं बात करूं तो वहां पर Congress के पार्षद तकरीबन 8 से 9 की संख्या में हैं और उन्होंने जो चुनौती दी है सत्ताधारी aam aadmiparty को, वह कम से कम मैं इतना कह सकता हूं कि इससे aam aadmiparty बिल्कुल असहज है। और ये जो संकेत है, जो ये चीजें मिली, वो बजट के दौर पर मिली। जब चर्चा बजट, नाजिया दानिश ने, जो कि नेता हैं Congress पार्षदों की, उन्होंने बजट अपना पढ़ा और साफ तौर पर उन्होंने सफाई और स्वास्थ्य पर पूरी तरह से कॉन्सेंट्रेट किया और सत्ताधारी aam aadmiparty को घेरा। और जब यह चर्चा हो रही थी बजट पर, उसके बाद आरिबा खान ने तो साफ तौर पर हमला ही बोल दिया और उन्होंने महापौर से साफ तौर पर ताकीद करते हुए ये कहा कि अमूमन जो बजट इस तरह से रखा जा रहा है वह असंवैधानिक है, नियम के अनुसार नहीं है। बिना स्टैंडिंग कमेटी बजट को सीधे सदन में पेश करना वो भी गैर कानून, वो भी जो है असंवैधानिक है। और इस पर उन्होंने साफ तौर पर यह भी कहा कि यह नियम कानून से परे है। इतना सुनना था कि मेयर ने साफ तौर पर कहा कि आप अपनी भाषा को मर्यादित रखें और अपनी बात कहें। तो आपको यकीन मानिए, उस वक्त जो तस्वीर मैंने देखी कि सभी पार्षद चले गए, कांग्रेस पार्षद तो थे ही थे, बीजेपी के पार्षद भी मिल गए और सीधे जाकर के मेयर के आसन के सामने खड़े हो गए। तो अब सवाल यही है कि बहुत कम संख्या में होने के बावजूद भी ये पार्षद सत्ताधारी आम आदमी पार्टी को चुनौती दे रहे हैं और बीजेपी के लोग साफ तौर पर ये देखा गया कि जब भी कांग्रेस के पार्षद बोल रहे हैं तब बीजेपी का हो हल्ला हंगामा नहीं हो रहा है। आम आदमी पार्टी के पार्षद जब बोल रहे हैं तब रह रहकर हो हल्ला हंगामा होता जा रहा है। तो क्या ये माना जाए कि जो कांग्रेस की स्थिति है या जो कांग्रेस पार्षदों की स्थिति है उसको लेकर के बीजेपी के लोग सहज हैं और एक तरह से खुला छूट दे रहे हैं हर चीजों की, या छूट न कहे तो एक साथ दे रहे हैं। और कई बार सदन में मैंने देखा कि बहुत ही मित्रतापूर्ण तरीके से नेता विपक्ष के साथ बातचीत करते हुए कांग्रेस की तमाम जो पार्षदाएं हैं वो दिखाई दी। तो साफ तौर पर दिखता है कि कहीं ना कहीं बीजेपी और कांग्रेस के बीच में मित्रता आधिकारिक तौर पर तो न सही, लेकिन दोनों एक दूसरे के लिए काफी ज्यादा सहज महसूस कर रहे हैं। दूसरी तरफ अगर आप कांग्रेस की बात करेंगे तो कांग्रेस भी बीजेपी के साथ सहज महसूस कर रही है, लेकिन आम आदमी पार्टी को घेर रही है, साफ तौर पर दिखाई देता है और यह दिखा बजट सदन में। तो ऐसे तमाम मौकों पर यह जो सब कुछ दिखा तो साफ तौर पर यह दिखाई देता है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि राष्ट्रीय स्तर पर जो आम आदमी पार्टी के साथ जो कांग्रेस का हाथ है वो मिल नहीं पा रहा है, लेकिन बीजेपी के साथ वो मिलता जा रहा है। इसके पीछे एक बड़ी वजह है। इसके पीछे वजह यह है कि अभी आपने देखा होगा कि स्टैंडिंग कमेटी बनने को लेकर के महापौर शैली ओबेरॉय हाईकोर्ट में चली गई और उन्होंने साफ तौर पर कहा कि स्टैंडिंग कमेटी बननी चाहिए और ये पूरा का पूरा मामला जो है दो हफ्ते के लिए टल गया। अब दरअसल बीजेपी इसलिए वहां पर इस तरह की स्थिति में है क्योंकि साफ तौर पर वह देख रही है कि दरअसल स्टैंडिंग कमेटी का जो चेयरमैन है उसके बनने की जो सत्ता की चाबी है वो साफ तौर पर Congress पार्षदों के पास है और यही वजह है कि बीजेपी को उसका साथ मिल रहा है। अब जरा देखिए कि 12 जोन हैं तो 12 वार्ड कमेटियां हैं और 12 वार्ड कमेटियों से तकरीबन चार में बीजेपी का बहुमत है और तीन में चार में बहुमत है और तीन सदस्य जो है उसके सदन से जीत चुके हैं। तो ऐसे में Congress के जो पार्षद हैं वो जिस तरफ जाते हैं वही स्टैंडिंग कमेटी चेयरमैन की चाबी साफ तौर पर दूसरे के हाथ में देगा। यानी अगर मैं सेंट्रल जोन की बात करूं तो सेंट्रल जोन में दो Congress के पार्षद जिधर भी वोट करते हैं उसी का स्टैंडिंग कमेटी बनेगा और 27 पार्षद हैं तकरीबन वार्ड कमेटियों में, तकरीबन 12 जो सदस्य हैं वह aam aadmiparty के पास हैं और साथ ही साथ तेरह जो हैं वो aamaadmiparty के पास हैं और जो बारह सदस्य हैं वो बीजेपी के साथ हैं। एल्डरमैन को अगर मिला लें तो ऐसे में करीब करीब बहुत कांटे की का आंकड़ा है। तो अब जब ये Congress पार्षद जिधर वोट करेंगे उधर ही स्टैंडिंग कमेटी का चेयरमैन बनेगा। तो साफ तौर पर दिखाता है कि ऐसे क्रुशियल टाइम में कोई भी Congress के पार्षदों को नाराज नहीं करना चाहता। लेकिन आखिर Congress के पार्षद चाहते क्या हैं? क्या वो aamaadmiparty के साथ बहुमत में जाएंगे या नहीं जाएंगे, या फिर साफ तौर पर वह अभी राष्ट्रीय नेतृत्व के फैसले का इंतजार कर रहे हैं कि निगम में भी वही होगा। लेकिन अगर मैं बात करूं तो नाजिया दानिश को बाकायदा हज कमेटी का मेंबर भी बनाया गया है और आपको जानकर हैरानी होगी कि हज कमेटी का मेंबर किसी और ने नहीं, दिल्ली के उपराज्यपाल ने उन्हें बनाया है। तो यह साफ दिखाता है कि कहीं ना कहीं एक सॉफ्ट कॉर्नर Congress के पार्षदाओं के कह सकते हैं कार्यक्षेत्र में एक क्रिएट करने की कोशिश है बीजेपी की तरफ से। और दो हफ्ते बाद या कुछ दिनों बाद जब कोर्ट का फैसला आता है तो जाहिर तौर पर जो स्टैंडिंग कमेटी का चुनाव है उसको लेकर के काफी ज्यादा ये तय करेगा कि ये एल्डरमैन जिधर जाएंगे उधर ही स्टैंडिंग कमेटी का चेयरमैन होगा। तो साफ तौर पर बने रहिए मेरे साथ, फिर हाजिर होंगे एक नए मुद्दे के साथ। तब तक आप दीजिए इजाजत, धन्यवाद।